देश बेहाल, दोस्ती बेमिसाल। धारा 370 भी हट गया, नोटबंदी भी हो गया, यह कहा भी गया कि आतंकवाद निर्मूल हो जाएगा, जम्मू कश्मीर में सेना के जवान मारे गए। आपके पास चार्टर प्लेन है संसद का अपमान करने के लिए, और पुलवामा के सैनिक हेलीकॉप्टर नहीं मिला तो उनका जान चला गया। ये पुरखों का इससे बड़ा अपमान क्या हो सकता है? हमारे आज़ादी के आंदोलन के नायक का यह चित्र है। क्या आपने इसमें महामहिम राष्ट्रपति नहीं, उपराष्ट्रपति नहीं, जो हिंदू हैं, यही है नौ साल बेमिसाल जो कहते हैं, इसका यही खतरनाक चेहरा इस देश के सामने है। सभापति नहीं उस कार्यक्रम में है, और आपने पद के लिए अपनी बौद्धिकता की जमीर बेच दी।
नरेंद्र मोदी के कार्यकाल का नौ साल पूरा हुआ है और BJP इसको बेमिसाल बता रही है। साथ ही साथ नेता, मंत्री और जो प्रदेश अध्यक्ष हैं, अब उनके कार्यकाल के कामों को भी गिनवा रहे हैं। इसी पे बात करने के लिए हमारे साथ jdu mlc सह प्रवक्ता है Neeraj kumar। क्या कहेंगे, नौ साल के कार्यकाल को बेमिसाल बता रहे हैं?
देश बेहाल, दोस्ती बेमिसाल। देश का हालात यह कि हिंदुओं को भी ठग लिया। हिंदुओं को कहा था कि हम हिंदू को तो प्राथमिकता के आधार पर नौकरी देंगे, और 2014 से लेकर 2022 तक केंद्रीय सेवाओं में बाईस करोड़ पाँच लाख निन्यानवे हजार दो सौ अड़तीस आवेदक और नौकरी मिली सात लाख बाईस हजार तीन सौ ग्यारह। सत्ताईस जुलाई को 2022 को लोकसभा में सरकार ने आधिकारिक रूप से कहा। और हिंदू जो को कैसे ठगता है, भारतीय जनता पार्टी की रैली में हुंकार रैली था, ये दुखद आतंकी घटना हुई थी तेरह में, 2013 में। आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने भाजपा के इन हिंदू कार्यकर्ताओं को वादा किया था, उनके परिवार को, राम दहीन सिंह, मेघनाथ सिंह, अंजनी कुसुम, पृथ्वी चौधरी, सत्यनारायण विद्रोही और नटनी रजक, इनको वायदा किया था कि आपका, आपको, आपके परिजन को नौकरी देंगे, परवरिश कराएंगे। ये हिंदू हैं, इनको आज तक नौकरी नहीं दिया दस वर्ष के अंदर में। तो हम तो भारतीय जनता पार्टी से अनुरोध करेंगे कि आज शुभारंभ है, जाइए इन बेवाओं के घर पर, इन मासूमों के घर पर जाकर करके कहिए कि आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने आपको नौकरी देने का वायदा किया था, उस वायदे के अनुरूप हम आपके बीच आए हैं, और उसका फोटो और वीडियो शूट कर कर करके सार्वजनिक जारी करिए।
BJP कह रही है कि उनके कार्यकाल में 370 हटा, राम मंदिर बना, साथ ही साथ वो कह रहे हैं कि लोगों को घर घर तक गैस पहुंचाया, जनधन खाता खुलवाया। आप कह रहे हैं कुछ नहीं हुआ।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैं कह रहा हूं, धारा 370 भी हट गया, नोटबंदी भी हो गया, यह कहा भी गया कि आतंकवाद निर्मूल हो जाएगा, और हाल ही में जम्मू कश्मीर में सेना के जवान मारे गए, सुपौल के हमारे बिहार के श्रमिक मारे गए। कौन गुनाहगार उसके लिए? कौन है गुनाहगार उसके लिए? साथ ही साथ क्या कर दिया आपने? आप अभी छत्तीसगढ़ के दंतेवाड़ा में मारे गए हमारे सीआरपीएफ के जवान, तो हम तो यह जानना चाहते हैं वो कि कौन मारा। और आपके पास चार्टर प्लेन है संसद का अपमान करने के लिए, और पुलवामा के सैनिक हेलीकॉप्टर नहीं मिला तो उनका जान चला गया। ये कैसा हिंदू राष्ट्र, हिंदू राष्ट्र की बात कर रहे हैं आप? कौन सी ये परंपरा है? यही हिंदुस्तान की परंपरा थी। ये पुरखों का इससे बड़ा अपमान क्या हो सकता है? हमारे आज़ादी के आंदोलन के नायक का यह चित्र है, यह पार्लियामेंट की तस्वीर थी। मोदी जी, आपने ये पार्लियामेंट कैसा बना दिया? कितना बड़ा गुनाह आपने किया है आज कि आपने इसमें महामहिम राष्ट्रपति नहीं, उपराष्ट्रपति नहीं, जो हिंदू हैं, हिंदू हैं, मंत्रिपरिषद के सदस्य नहीं, जय शाह के पापा नहीं, कोई नहीं है इसमें। ये कौन सी तस्वीर आपने देश के सामने पेश कर दिया? यही है नौ साल बेमिसाल जो कहते हैं, इसका यही खतरनाक चेहरा इस देश के सामने है।
अब जिस तस्वीर को दिखा रहे हैं, इस तस्वीर में आपके ही राज्यसभा सांसद हैं हरिवंश नारायण, वो भी वो भी थे इसमें,
नहीं, उन, नहीं, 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 उनका फोटो नहीं है, वो निश्चित रूप से वो चिंता की विषय का विषय है।
लेकिन वो तो थे ना, अभिभाषण भी हुआ है।
लोकनायक जयप्रकाश नारायण की धरती पर जन्म लेकर पत्रकारिता जगत के महत्वपूर्ण हस्ताक्षर रहे हैं, राज्यसभा के उपसभापति हैं, सभापति नहीं उस कार्यक्रम में है, और आपने पद के लिए अपनी बौद्धिकता की जमीर बेच दी। ये तो चिंता का भी विषय और चिंतन का भी विषय है। किस पर भरोसा करेगा? कहाँ थे, कहाँ पहुंच गए, क्या हालात है? आपके सभापति को नहीं बुलाया गया और आपने राजनीति के तोड़ जोड़ के मोदी के चक्रव्यूह में अपने आप को समर्पित कर दिया। ये चिंता और चिंतन दोनों का विषय है।
आपकी पार्टी तो फंसती जा रही है ना, उसमें आपके आपके ही घर में सेंधमारी हो गया है ना,
अरे हमारे घर में क्या सेंधमारी होगा? जो व्यक्ति पार्टी के निर्णय के खिलाफ नहीं, जो पार्टी का नहीं हुआ, पार्टी मां होती है। जिस पार्टी ने सम्मान दिया उस पार्टी के अगर हम वफादार नहीं होंगे तो किसके वफादार होंगे?
तो पार्टी कार्रवाई करेगी क्या?
अब पार्टी का शीर्ष नेतृत्व तय करेगा।
जी जरूर। सुन रहे थे, हमारे साथ थे Neeraj kumar, जिन्होंने साफ तौर पे कहा है कि जिस तरह से ये बेमिसाल बता रहे हैं, उन्होंने कहा है कि जिन लोगों की मौत हुई है हुंकार रैली में, उनको तो अब तक नौकरी नहीं दिया।
हाँ भैया प्रणाम। हाँ भैया देखिए नहीं तो क्या करें भैया, तो मैं, मैं रिकॉर्ड करके भेज रहे हैं। ठीक लाइन लिया है ना?
अब तक लगभग 22 करोड़ से ज़्यादा जो है वैकेंसियाँ लोग जो है आवेदन किए हैं, लेकिन नौकरी जो है 7 लाख ही मिली है।
नहीं नहीं हमसे नहीं, हम इस पर बात हमको बहुत खराब लगा किया।
तो फिलहाल इस खबर पर इतना ही। कमलेश कुमार, deswanews, Patna.
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।